नमस्कार दोस्तों, बहुत सारे ऐसे साथी हैं जिनके बीपीएल के राशन कार्ड जो है नहीं बन पाए हैं, क्योंकि उनके जो है आयुष्मान कार्ड भी बन चुके हैं, लेकिन उनका फिर भी BPL ration card list में नाम नहीं आया है। तो उन्होंने जो है अपने मोबाइल से भी चेक किया है, लेकिन डाटा नहीं आ रहा। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा, जो भी साथी अपने मोबाइल से डाटा चेक करता है तो ये ऑप्शन है सिटीजन कॉर्नर का। इस ऑप्शन को ओपन करने के बाद यहाँ पर दो ऑप्शन है, सर्च राशन कार्ड और आरसी एक्सक्लूशन रीजन। यानी कि ऊपर वाले में तो आप सर्च कर सकते हैं आपका राशन कार्ड आया है कि नहीं आया है, और नीचे वाले ऑप्शन में आप चेक कर सकते हैं आपका राशन कार्ड आया है या नहीं आया है, तो क्यों नहीं आया है, यहाँ पर रीजन दिखाया जाएगा, आपकी इनकम ज़्यादा है या फैमिली आईडी में प्रॉब्लम है, जो भी है यहाँ पर शो किया जाएगा। तो फिलहाल जो है, जो अपना साथी चेक करते हैं कि राशन कार्ड आया कि नहीं आया, सबसे पहले तो वो क्या गलती करते हैं, यहाँ पर जो फैमिली आईडी डालते हैं ना, वो फैमिली आईडी स्मॉल वर्ड में डालते हैं, जैसे छोटी एबीसीडी होती है ना उसके तरीके से डालते हैं। तो कैपिटल वर्ड डालें, यहाँ पे कैपिटल वर्ड डालें, जैसे सिक्स ए बी सी जो भी आपकी फैमिली आईडी का नंबर है और जो न्यूमेरिक नंबर है वो नंबर डाल दे, जो ए स्पेलिंग होती है वो आपकी कैपिटल में ही डाले, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पर कैप्चा कोड डाले और सबमिट करो। उसके बाद मेंबर की डिटेल आती है, मेंबर सेलेक्ट करें। मेंबर सेलेक्ट करने के बाद अगर आपका डाटा देखो ब्लैंक आता है, इसी तरीके से नीचे जैसे डिटेल आ जाएगी यहाँ पे, और उसमें नीचे आपका नाम नहीं आएगा, ब्लैंक आता है। सबसे पहले ज़रूरी नहीं है कि भाई आपकी जो फैमिली आईडी है उसी में गलती हो, क्योंकि आयुष्मान कार्ड बन चुका है तो 99% आपका बीपीएल राशन कार्ड भी बना होगा। वो अलग बात है भाई किसी वजह से कट जाएगा, वो अलग बात है, नहीं तो 99% जो है नाम आना तय है। सबसे पहले तो अपनी फैमिली आईडी कैपिटल वर्ड में डालें। उसके बाद अगर वहाँ पे अगर आपकी जो डिटेल है वो बिल्कुल ब्लैंक दिखाती है <clears throat> तो उसके लिए क्या है, आपको फैमिली आईडी भी अपडेट करानी पड़ सकती है। हो सकता है डाटा जो आपका हो प्रॉपर फैच नहीं हो पा रहा हो, जैसे आपकी फैमिली आईडी है सिग्नेचर करवा के ऊपर अपलोड ना हो रखी हो, कोई डिटेल जो है अपडेट पेंडिंग हो, ऐसे भी कई तरह से जो है अपडेट मैंने देखे हैं उसमें जो डिटेल शो नहीं करते। अगर आपकी डिटेल फिर भी शो नहीं करती तो लास्ट एक ऑप्शन ये ज़रूर है जो मैं बताता हूँ, यहाँ पर सिटीजन कॉर्नर में आरसी एक्सक्लूशन, ये ऑप्शन ज़रूर चेक करिए, इसमें आपको पता चल जाएगा कि अभी आपका राशन कार्ड है किस वजह से नहीं आया। अगर किसी में भी आपको ऑप्शन नहीं दिखा रहा है तो फैमिली आईडी एक बार ज़रूर चेक करवाइए, वो प्रॉपर अपडेट है कि नहीं अपडेट है। दूसरा ऑप्शन है ग्रीवियंस का। ग्रीवियंस के ऑप्शन में जब आप जाते हैं तो यहाँ पर ग्रीवियंस कैटेगरी है। ग्रीवियंस का मतलब आपको शिकायत दर्ज करवानी है कि हमारा जो है एड्रेस गलत है या फैमिली आईडी में इनकम गलत हो गया या कोई राशन कार्ड सरेंडर करना है या भाई मेंबर को डिलीट करना है या ऐड करना है, ठीक है। ये सभी डिटेल यहाँ पर दी गई है, करके आप चेक कर सकते हैं। फैमिली आईडी में इनकम कैसे अपडेट करनी है वो भी मैं पहले आपको बता चुका हूँ। उसके बाद किसी का नाम ऐड करना है, डिलीट करना है, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपनी फैमिली आईडी में उस मेंबर को आपको प्रॉपर अपडेट रखना है जिसको आपने ऐड करवाना है, वो ऑटोमेटिक धीरे धीरे उसमें ऐड हो जाएगा। फिर भी कोई नया न्यू बॉर्न बेबी है जैसे उसका जन्म हो जाता है उसको ऐड करा देते हैं फैमिली आईडी में, लेकिन राशन कार्ड में नाम नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, यहाँ से उसकी ऐड की रिक्वेस्ट डालनी पड़ती है। उसके बाद जो है नाम ऐड होने की रिक्वेस्ट होगी। इसके बाद एक लास्ट में ऑप्शन अभी आया है ये क्या है, ये फैमिली आईडी में सॉरी जो आपका बीपीएल राशन कार्ड में नाम नहीं आया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो उसके लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किया गया है, ये नंबर आप नोट डाउन ज़रूर कर लें। दो नंबर दिए गए हैं, ठीक है, अठारह सौ, एक सौ अस्सी, बीस सतासी और उन्नीस सौ सड़सठ। टोटल ये हेल्पलाइन नंबर है बीपीएल राशन कार्ड से रिलेटेड। यदि आपको को-, कोई क्वेरी है तो इनसे भी आप बात कर सकते हैं। और इसके अलावा भी कोई आपकी नई क्वेरी है तो कमेंट जरूर करिएगा, उससे रिलेटेड वीडियो के बेस पर मैं जो आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करूँगा। पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल पर आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करना दोस्तों। वीडियो अच्छी लगे दोस्तों के साथ शेयर करें। फैमिली आईडी से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, बीपीएल राशन कार्ड से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कमेंट जरूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो अच्छी लगे शेयर जरूर करना दोस्तों, ताकि किसी के काम आ जाए तो उसका काम बन सके, अच्छी बात है। और कोई भी मेरे से रिलेटेड कोई साथी अगर कोई।